आसाराम बापू, गुर्मीत राम रहीम और रामपाल जैसे कई बड़े बाबाओं के परदाफाश के बाद भी हमारे देश की जनता इतनी मासूम है कि वहे फरोड बाबाओं के चंगुल में बहुत आसानी से फस जाती है तेलंगाना पुलिस ने भी एक ऐसे ही फरजी बाबा को गुरफतार किया है जिस पर लोगों को गुमराह करने और उनसे लाखों रुपे एठने का आरोप है इतना ही नहीं आरोप यहां तक है कि बाबा ने हवस की आग मिटाने के लिए कई महिलाओं को ब्रहमित कर उनके साथ शारिरिक शोशन भी किया है नाल गोंडा पुलिस ने बाबा को उसके तीन साथियों के साथ गरफतार कर डोंगी बाबा के काले कारनामों का परदाफाश किया है पुलिस के अनुसार नाल गोंडा जिले के पी ए पल्ली मंडल के एक गाउं में यह फरजी बाबा शिरी साई सर्व स्वामू साई मांसी चरिटेबल टरस्ट के नाम पर आश्रम चलाता था जबकि बाबा अपने प्रवचन से मासूम भक्तों को अपने चंगुल में फसा कर उनसे काफी रुपे भी एटता था इतना ही नहीं ढोंगी बाबा पर कई महिलाओं से साई प्रवचन के नाम पर शारिरिक शोशन करने का भी आरोब है पुलिस के अनुसार ये फरजी बाबा अमीर लोगों को फसाता था उनसे अपने प्रवचन के द्वारा शब्द जालों में फसा कर शांती पूजा कराने के लिए उन्हें नकली यंत्र जंगली जड़ी बूटी वगेरा देकर उनसे रुपे सोना चांदी और गहने लेता था ये फरजी बाबा गेर कानूनी तरीके से लोगों को ठक कर कमाए रुपियों से जमीन जायदात भी बना रहा था डि आई जी रंगनात ने कहा कि आंदर प्रदेश के कृष्णा जिले के नंदी गाम का रहने वाला विश्व चेतन्या डिगरी पूरा करने के बाद साल 2002 में हैदराबाद के शिवम रोड में एक कम्प्यूटर सेंटर लगा कर अलग-अलग तरीकों से लोगों को ठक कर एक करोड़ रुपे उधार लेकर फरार हो गया था उन्होंने बताया कि नामपली पुलिस स्टेशन में उसके खिलाफ मामला भी दर्ज किया गया था 17 में अपना यूट्यूब चैनल बनाया जिसमें प्रवचन देकर मासूम भक्तों को आकरशित करके उनसे मिलकर पैसे एड़ता था पुलिस ने धोंगी बाबा से 26 लाख रुपे, 500 गिराम सोने के आभूशन, 1 करोड़ 50 लाख रुपे के 3 फिक्स डिपॉजिट, 17 एकर जमीन के कागजात, 7 लेप्टॉप, 4 सेलफॉन और 1 कार भी जब्त की है इसके अलावा कई महिलाओं के साथ ये धोंगी बाबा, वाटस अप चैड भी करता था फिलहाल तेलंगाना पुलिस ने धोंगी बाबा और उसके 3 साथियों को जेल भेज दिया है ब्योरो रिपोर्ट, टाइम 24 निउज